So hey guys, what if अगर क्या होगा अगर फास्टेस्ट स्पीड और परफेक्ट डिफेंस आपस में टकराएं। Most intelligent, powerful and perfect ninja of all time, एक के पास फ्लाइंग थंडर गॉड है प्लस सेंजुत्सु चक्रा है वर्सेस दूसरे के पास परफेक्ट डिफेंस सुसानो है। Rasengan versus Sharingan, sealing jutsu specialist versus genjutsu specialist, Hokage versus shadow Hokage. तो यस, मैं बात कर रहा हूँ Minato नामिकाजे वर्सेस Itachi उचिहा। दोनों के बीच अगर वन ऑन वन बैटल करवाएं तो क्या होगा? एक चीज जरूर होगी,
Worthy opponent. Our battle will be legendary.
ये तो होगी, पर तुम कमेंट में जरूर बताना नेक्स्ट वीडियो में किन किन कैरेक्टर को कंपेयर करें। तो भाई फाइट शुरू करने से पहले बता दूं, यहाँ पर Minato ने केसीएम मोड यूज नहीं किया है और रीएनिमेशन जैसे जुत्सु का इस्तेमाल नहीं किया गया है। और अपना Itachi भी पूरा एकदम हष्ट पुष्ट स्वस्थ है, उसे हमने च्यवनप्राश खिला दिया है तो उसे कोई भी इलनेस नहीं है। तो फाइट शुरू करने से पहले दोनों के पास क्या क्या स्पेशलिटी है, क्या क्या जुत्सु वगैरह है वो देख लेते हैं। तो Itachi के पास हमारी सबकी फेवरेट एमएस है, इसको लगा के तुम किसी के भी लिटरली किसी के भी गोटे तोड़ सकते हो। सो, Itachi की लिस्ट में सबसे पहला और पावरफुल डोजुत्सु है मंगेक्यो शारिंगन, जिससे वो अमितारासु यूज कर सकता है। और अमितारासु ऐसे फ्लेम्स है जिसको यूज करके तुम अपने ओपोनेंट, रिश्तेदार और हेटर्स के पिछवाड़े जला दोगे और उनकी हमेशा जलती रहेगी, पानी डाल के भी बुझा नहीं पाएंगे। Itachi के पास अमितारासु तो है पर वो डायरेक्शन वगैरह चेंज नहीं कर सकता फ्लेम्स की, सास्के के जैसे। Itachi के पास कगत्सुची एबिलिटी नहीं है। और Itachi के पास एक और जुत्सु है जिसका नाम है सुकुयोमी। नारुतो वर्स में सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट गेंजुत्सु एबिलिटी है सुकुयोमी। इसका यूज एक सेकंड में हो जाता है और ओपोनेंट को पता भी नहीं चलता। और ये एबिलिटी इतनी पावरफुल है तुम चलते फिरते किसी को भी एक सेकंड में गेंजुत्सु में डाल दोगे, जिससे बहत्तर घंटे की एक्स्ट्रा जिंदगी देखे कुछ भी कर सकते हो, प्यार, टॉर्चर, साम दाम लंड छेद, कुछ भी। पर वो सब एक इल्यूजन होगा, पर महसूस हर जगह होगा उसको जिसको तुमने गेंजुत्सु में डाला है। पर सामने वाले के इरादे नेक हो तो ज्यादा दर्द नहीं होगा। पर अगर मेरे पास सुकुयोमी होती तो मैं वन पीस और नारुतो एक घंटे में दस बार देख लेता। बट तुम क्या करते तुम कमेंट में जरूर बताना। और वीडियो अच्छा लग रहा हो तो सब्सक्राइब का लाल बटन जो सफेद हो गया उसे दबा देना। सुकुयोमी के कारण ककाशी एक सेकंड में बहत्तर घंटे के लिए टॉर्चर हुआ था, जिससे वो हफ्ते भर के लिए कोमा में था। तो सुकुयोमी सच में बहुत पावरफुल जुत्सु है, हल्के में मत लेना। तो Itachi के पास एक और खतरनाक एबिलिटी है, वो है हड्डी वाला दानव सुसानो। पर Itachi के पास कंप्लीट फॉर्म वाला सुसानो नहीं है। नॉर्मल Itachi सिर्फ कमर के ऊपर तक का सुसानो बना सकता है। मात्रा ककाशी सास्के के जैसे विंग्स और लेग और जो तुम सोच रहे हो कमर के नीचे का हथियार नहीं है। और Itachi का सुसानो बस वहां तक जा सकता है जहां तक Itachi खुद चल सकता है। पर भाई Itachi के जैसे उसका सुसानो भी कमाल का है। उसके सुसानो में दो कमाल की एकदम बढ़िया चीज है।
एक हाथ में उसके याडा मिरर है और दूसरे हाथ में टोटोस का ब्लेड है। याडा मिरर की स्पेशलिटी ये है वो किसी भी स्पिरिचुअल या फिजिकल अटैक को ब्लॉक कर सकता है और इसमें फाइव चक्रा नेचर को चेंज करने की एबिलिटी भी है। मतलब एग्जाम्पल के लिए अगर तुम उसे फायरबॉल जुत्सु मारोगे तो ये शील्ड उसको एब्जॉर्ब करके वापस से रिफ्लेक्ट कर देगी। और Itachi के राइट हैंड में है टोटोस का ब्लेड और ये ब्लेड ऐसी ब्लेड है जिससे तुम अगर स्टैब होते हो तो एक जार के अंदर चले जाओगे गेनजुत्सु लाइक वर्ल्ड में, वर्ल्ड ऑफ ड्रंकन ड्रीम में ट्रैप हो जाओगे एटर्निटी के लिए। तुम्हें याद होगा Itachi ने ओरोचिमारू के कर्स्ड मार्क हेवन सील को सास्के की बॉडी से कैसे एक्सट्रैक्ट करके ओरोचिमारू को सोर्ड में ट्रैप कर दिया था। सो याटा मिरर और टोटोस का ब्लेड का कॉम्बिनेशन Itachi को सच में इनविंसिबल बनाती है अकॉर्डिंग टू ब्लैक जेत्सु। और यार Itachi बिना सुसानो के भी बहुत खतरनाक दुश्मन है, उसका आईक्यू लेवल Minato जितना है। तो Itachi के जुत्सु जो Minato के अगेंस्ट वर्क कर सकते हैं अमतरासो, सुकुयोमी, सुसानो, याटा मिरर, टोटोस का ब्लेड, इजानागी, इजानामी और बाकी के जुत्सु वगैरह Minato आराम से हैंडल कर लेगा। तो अब Minato के पास कौन कौन से जुत्सु है वो देख लेते हैं। तो Minato के पास फ्लाइंग थंडर गॉड यानी फ्लाइंग राइजीन है, जिससे वो कहीं पर भी टेलीपोर्ट हो सकता है मार्क लगा के। तो ये एक स्पेस टाइम निंजुत्सु है, समनिंग जुत्सु के जैसे वर्क करता है। Minato के पास एक और strongest जुत्सु है, वो है रासेंगन। Minato के पास सेज मोड भी है और वो नारुतो जिराया के जैसे सेज मोड में जा सकता है, बट नारुतो के जैसे परफेक्ट सेज नहीं है और ज्यादा देर तक मेंटेन भी नहीं कर सकता। Minato के पास उजुमाकी क्लैन के रीपर डेथ सील जैसे बेस्ट सीलिंग जुत्सु भी है। तो Minato के जुत्सु जो Itachi के अगेंस्ट वर्क कर सकते हैं वो है flying Raijin, Rasengan, sage mode, sealing jutsu, summoning jutsu और बाकी जुत्सु वगैरह Itachi आराम से हैंडल कर लेगा।
अब रियल में फाइट शुरू करने से पहले बता दूं, Itachi को कोई इलनेस नहीं है। Itachi च्यवनप्राश खा के एकदम हेल्दी हो गया है और Itachi को तो अमत्सुकामी भी यूज नहीं करेगा। अपन यहाँ पे रियल Itachi की फाइट करवा रहे हैं जो जुत्सु खुद क्रिएट किए हैं या फिर खुद।
सीखे हैं उसने। तो अब यहाँ पे चक्रा सिकनेस, कोतो अमत्सुकामी, रीएनिमेशन जैसे जुत्सु की बकचोदी नहीं करना, ठीक है। देखो यार, अगर हम अनलिमिटेड एबिलिटी और चक्रा वाले Itachi और Minato को फाइट करवाएं रीएनिमेटेड शिनोबी के जैसे, तो रिजल्ट घंटा नहीं आने वाला। दोनों बाप लेवल के जीनियस है, दोनों के आईक्यू लेवल ऑलमोस्ट इक्वल है। Minato के एकेडमी स्कोर सबसे हाईएस्ट है और Itachi के सेकंड हाईएस्ट। इन दोनों के आईक्यू का तुम अंदाजा यहाँ से लगा सकते हो। Itachi जब छोटा सा था तब उसे शिनोबी हिस्ट्री के बारे में पता था, मीनिंग ऑफ लाइफ जैसी चीजों के बारे में सोचता था। एक होकागे की क्वालिटी उसके अंदर बचपन से थी और यहाँ पर हम लोग जिंदगी में करना क्या चाहते हैं खुद नहीं पता। Itachi ईजानागी ईजानामी जैसे फॉरबिडन जुत्सु तक जानता था और कुनाई स्किल्स वगैरह में तो इतना सॉलिड था, लिटरली वो सात कुनाई एक साथ टारगेट में मार सकता था और एक टारगेट तो ब्लाइंड स्पॉट में भी रहता है। वॉर आर्क में काबुटो के रीएनिमेशन जुत्सु को हलवा समझ के ब्रेक कर दिया था और भाई अपने पिद्दे भाई सासुके को बचपन से चूतिया बना रहा था और रीएनिमेटेड वाले नागाटो पेन को तक डिफीट कर दिया था। और last but not least Itachi शुरू से जानता था या शुरू से डाउट थे कि टोबी मादरा नहीं है और डांजो की फटती थी Itachi से। एंड Minato का आईक्यू भी इतना ज्यादा है Itachi जो खुद जीनियस है, उसके बाप का Minato डायरेक्ट राइवल है। Fugaku Uchiha of wicked eye feared among five nation Fugaku nine tail को अपने गेंजुत्सु में आसानी से कंट्रोल कर सकता था। उसका डायरेक्ट राइवल था Minato. थर्ड निंजा वॉर में थाउजेंड स्टोन निंजा को अकेले मार दिया था। और येलो फ्लैश इतना जीनियस था, जब नाइन टेल ने कोनोहा पर अटैक किया था तब Minato ने ओबिटो की एबिलिटी दो मिनट में क्रैक कर दी थी और उसके मुंह पर रसेंगन मारा था। Minato इतना प्रेशर में था उस टाइम उसने नारुतो को बचाया, नाइन टेल बीस्ट बॉम्ब को बाहर टेलीपोर्ट किया, इवन पूरा जिंदा नाइन टेल को उसने विलेज के बाहर टेलीपोर्ट कर दिया। और इतना ही नहीं, उसके बाद भी हाफ नाइन टेल को अपने अंदर सील कर लिया। ये आदमी सोचता कैसे? और फोर्थ ग्रेट निंजा वॉर के बारे में तुम्हें पता ही होगा। Itachi जितनी तो नहीं पर Itachi से कम भी हेल्प नहीं की थी। और केसीएम मोड Minato ने तुरंत स्विच कर लिया था, जिसमें नारुतो को 16 साल और टोकनो जुत्सु लगा था केसीएम मोड को कंट्रोल करने के लिए। भाई इनके अचीवमेंट तो इतने ज्यादा ही कि इनके अवार्ड होने चाहिए थे, जैसे च्यूनिन एग्जाम में fastest speed Minato award goes to ten ten. अब तुम बुरा मत मानना, टेन टेन मुझे भी पसंद है, टेन टेन एटलीस्ट साकुरा से तो अच्छी है। अब फाइट सच में शुरू हो उससे पहले बता दूं,
यह वीडियो वीडियो बनाने वाले की कल्पना पर आधारित है। इसमें किसी भी कैरेक्टर के लिए हेट या सब्सक्राइबर की फीलिंग को ठेस पहुंचाने की चेष्टा नहीं की गई है। इसे मनोरंजन की तरह देखें और कमेंट में अपनी बकचोदी जरूर करें। धन्यवाद।
तो फाइट शुरू करते हैं। Itachi के टोटसुका ब्लेड और याटा मिरर यूजलेस होने वाले हैं Minato के अगेंस्ट, क्योंकि Itachi अगर टोटसुका ब्लेड से अगर अटैक भी करता है तो Minato इतनी बड़ी सोर्ड को इजीली डॉज कर देगा, क्योंकि उसके पास फ्लाइंग राइजीन है। और फ्लाइंग राइजीन इतना फास्ट है कि तुम्हें पता ही होगा, बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि इंसान गया कहाँ। और फ्लाइंग राइजीन पर्सनली उचिहा के अगेंस्ट ही यूज करने के लिए बना था, Sharingan को काउंटर अटैक करने के लिए। और Itachi का याटा मिरर से फ्रंट के अटैक्स के अगेंस्ट डिफेंस कर सकता है, आजू बाजू पीछे से प्रोटेक्शन नहीं देगा। बट मादारा का सुसनो जाइंट रसेंगन को सरवाइव कर गया था, तो Minato का रसेंगन कुछ काम नहीं आने वाला सुसनो के अगेंस्ट। बट जैसे कि Itachi का सुसनो इनकम्प्लीट है, नीचे से खोखला है, तो Minato जमीन के अंदर घुस के Itachi को अटैक कर सकता है। तो इस केस में Itachi का सुसनो उसके ज्यादा काम नहीं आने वाला है। और अब Itachi के पास है अमितरासु। तो तुम्हें याद होगा सासुके ने रायकागे के अगेंस्ट अमितरासु मारा था, पर रायकागे ने इजिली डॉज कर दिया था। बट फिर भी सासुके रायकागे को डैमेज कर पाया था, क्योंकि सासुके अपनी कगत्सुची एबिलिटी से फ्लेम को डाइवर्ट कर सकता है। अब इस केस में Minato अमितरासु को भी इजीली डॉज कर देगा, क्योंकि उसके पास फ्लाइंग राइजीन है। फ्लाइंग राइजीन भाई लिटरली बहुत फास्ट है रायकागे से, क्योंकि रायकागे यूज करता है D rank ninjutsu body flicker technique, और बॉडी फ्लिकर में निंजा गायब नहीं होता, बस बहुत फास्ट मूव होता है। और रायकागे लाइटनिंग यूजर था तो और ज्यादा फास्ट था वो। और इसमें चक्र बहुत ज्यादा यूज होता है, तो बहुत कम लोग इसका यूज करते हैं बहुत देर तक। उनको याद है कि नहीं, बट इसका यूज साकुरा ने भी किया था च्यूनिन एग्जाम में इनो के अगेंस्ट। तो तुम समझ ही सकते हो कि ये कितना लोकल जुत्सु है in comparison of flying Raijin.
बट बहुत कम लोग बॉडी फ्लिकर यूज कर पाते हैं क्योंकि ये उतना ही टफ है फ्लाइंग राइजीन जितना। पर फिर भी फ्लाइंग राइजीन एक लेवल ऊपर है बॉडी फ्लिकर के, और फ्लाइंग राइजीन है स्पेस टाइम निंजुत्सु, तो अमेतरासु ज्यादा काम नहीं आने वाले क्योंकि ओबिटो के जैसे Minato हर बार टेलीपोर्ट हो जाएगा और इसमें यूजर को बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता दूसरे पॉइंट में रीच करने के लिए, जीरो सेकंड फ्लैट। अगर Itachi के पास कागत्सुची एबिलिटी होती तो Itachi पहले ही जहाँ पे Minato टेलीपोर्ट होने वाला है उन मार्ग को ध्यान में रख के डाइवर्ट करता, बट उसके पास कागत्सुची नहीं है तो अमेतरासु ज्यादा काम नहीं आएगा। एंड अब Itachi के पास है Tsukuyomi, but as you know Minato एक सेज मोड यूजर है तो सुकुयोमी गेंजुत्सु भी काम नहीं करने वाला, और ईजा नागी और ईजा नामी भी किसी काम के नहीं होने वाले हैं क्योंकि उसे फेट नहीं बदलना है, उसे सीधे लड़ना है, तो यस इनका भी कोई काम नहीं है, तो Itachi इनको यूज नहीं करेगा बैटल में। तो भाई समरी ये है, मुझे लगता है कि Itachi हार जाएगा Minato के अगेंस्ट में, और ये मेरा ओपिनियन है। और Itachi कोई भी जुत्सु वगैरह की वीकनेस चुटकियों में पता लगा सकता है, तो हाँ हो सकता है कि Itachi Minato को हरा दे, बट मेरे ओपिनियन में Minato जीतेगा। तुम्हें क्या लगता है तुम कमेंट में जरूर बताना। पर तुमको क्या ये चीज पता है, एक इंसान अपने कैरेक्टर से जीतता है, ना कि नंबर ऑफ जुत्सु या स्ट्रॉन्गेस्ट होने से। और मेरी नजरों में Itachi was exceptionally greater character rather than Minato. तो ठीक है वीडियो लोग, गुड नाइट। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। चलो बाय।